हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे linkage between education and other development sectors. So क्या लिंक होता है एजुकेशन में और जो बाकी के डेवलपमेंट सेक्टर्स हैं उसमें। एजुकेशन जो है ना वो बाकी सबसे लिंक्ड है, मतलब आप बाकी जितने भी सेक्टर्स की बात करते हो एजुकेशन का उसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है। और साथ ही साथ एजुकेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, अ, इंडिविजुअल्स को शेप करने में, सोसाइटीज़ को शेप करने में, इकोनॉमीज जो हैं मतलब कहीं भी जिसे कहते हैं अर्थव्यवस्था, इस सबको शेप करने। So now here is a detailed exploration of the linkage between education and other development sector. तो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, लिंकेज देखने वाले हैं किसके बीच में, एजुकेशन और बाकी के डेवलपमेंट सेक्टर्स के बीच में। सबसे पहले है इकोनॉमिक डेवलपमेंट। एजुकेशन ना एक की ड्राइवर है किसके लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, यानी कि ये इक्विप करता है इंडिविजुअल को with knowledge, skills and competencies necessary for employment, productivity and innovation. So education ज़रूरी है हमारे देश की अर्थव्यवस्था की तरक्की होने के लिए। किसी भी देश में अगर इकोनॉमिक डेवलपमेंट चाहिए तो वहाँ के लोगों को एडुकेट करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब कोई भी पर्सन एजुकेटेड होता है ना तो उसके पास वो नॉलेज होता है, वो स्किल्स होता है, उसके पास वो कॉम्पिटेंसीज होती हैं, मतलब जिसे वो चीज़ जिसकी वजह से वो कोई काम कर पाएगा, वो काबिल, काबिल, what do we से, मतलब काबिलता जो भी कहते हैं उसको, काबिल, मतलब वो इस काबिल बनता है कि वो उसको एम्प्लॉयमेंट मिले यानी जॉब मिले, प्रोडक्टिविटी अच्छी हो एंड इनोवेशन हो। कोई भी पर्सन जो पढ़ाई करते हैं then वो अपनी इनोवेशन यूज करके नई नई टेक्निक्स वगैरह डेवलप करते हैं, which is very important. Educated individuals are more likely to secure higher paying jobs. जितने भी लोग हैं पढ़े लिखे हुए वो क्या करते हैं, हायर पेइंग जॉब्स वो ले लेते हैं, they secure the higher paying jobs and वो कंट्रीब्यूट करते हैं इकोनॉमिक की ग्रोथ में, ठीक है। कोई भी इंडिविजुअल ले लीजिए, वो हाई पेइंग जॉब्स को सिक्योर करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं अपने देश के लिए इकोनॉमिक ग्रोथ में एंड लेबर मार्केट में वो पार्टिसिपेट करते हैं। क्योंकि जब वो लोग ये सब चीज़ें करेंगे ना तो मार्केट में अपने आप क्या होगा ना, अ, जो जॉब मार्केट है जिसमें लोग काम कर रहे हैं वहाँ पे भी वो बहुत ही एक्टिवली एंथुजियाजली, अ, क्या कहते हैं, सॉरी, अ, क्या कहते हैं, कंट्रीब्यूट करेंगे। So additionally, education fosters entrepreneurship, promote technological advancement and enhance workforce productivity, all of which are vital for economic development. मैं आपको सिंपल सी बात समझाती हूँ। आप किसी भी देश की बात कर लीजिए जहाँ पे आप चाहते हो कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, अर्थव्यवस्था अच्छे से अच्छी, तो वहाँ पे ज़रूरी है कि सब लोग एंड देखो जितना किसी देश में ना लोग पढ़े लिखे होते हैं, जिनके बिजनेसेस होते हैं, जहाँ से बाहर से पैसा आ रहा है, कुछ भी होता है, तो ऑटोमेटिकली वहाँ पे ये बेनिफिट होता है कि लोगों को ना एंटरप्रेन्योरशिप, मतलब वो खुद सोच पाते हैं कि क्या करना है, ठीक है।
और ये प्रमोट करता है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, मतलब कि इसकी वजह से क्या होता है ना, टेक्नोलॉजी में चेंजेस आते हैं, टेक्नोलॉजी में फ़ायदे होते हैं। प्लस आप जब टेक्नोलॉजिकली इंप्रूव करोगे ना तो साथ के साथ क्या होगा ना, आपका जो इकोनॉमी है वो भी बूस्ट करेगी, ठीक है। जितने भी बहुत डेवलप्ड देश हैं वहाँ पे आप देखोगे टेक्नोलॉजी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, थोड़ा ना हम पुराना कंप्यूटर लेके बैठेंगे नए ज़माने में, तो ये एक चीज़ है। साथ के साथ जो लोग काम कर रहे हैं, वर्क फोर्स जो है, पहले सपोज वो फोर्टी परसेंट काम करते थे, now they are working eighty percent, तो ये चीज़ अच्छी होती है जो कि बहुत ज़रूरी है for the economic development. Then come social development. Education काफ़ी ज़्यादा क्लोजली कनेक्टेड है सोशल डेवलपमेंट से, यानी जब एजुकेशन का डेवलपमेंट होगा, एजुकेशन अच्छी होगी तो सामाजिक विकास भी होगा। कैसे? जो भी चीज़ें चलती आ रही हैं, जो लोग पहले एक दूसरे की बात मान लेते थे, अब लोग उसको सोशली you know address करते हैं, यानी वो बोलते हैं कि नहीं ये गलत है, ये चीज़ गलत है, इस society की ये बात गलत है। सो एजुकेशन काफ़ी क्लोजली कनेक्टेड है सोशल डेवलपमेंट से और वो एड्रेस करती है सोशल चैलेंजेस को, प्रमोट करती है सोशल कोहेशन, यानी कि सब साथ में रहें और एक साथ, जिसे कहते हैं ना, एक सम, सब मिलके रहे एक तरह से साथ में कोई चीज़, जिसे कहते हैं आप कि जैसे, मतलब डिस्ट्रीब्यूटेड ना हो, एक यूनिटी टाइप्स आए। और सोशल मोबिलिटी, सोशल मोबिलिटी का मतलब होता है कोई समाज में ही अपना लेवल अप करना चाहता है ना, वो स्टेटस हो सकता है, वो उसका जिसे कहते हैं कि लोग उसको किस नज़र से देखते हैं, ये सब चीज़ें। लेकिन ये सब चीज़ें कैसे पॉसिबल है? एजुकेशन से। सपोज मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, एक रिक्शे वाले का बेटा है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे रिक्शे वाले का जो बेटा है वो अभी उसके पास एजुकेशन नहीं थी, तो लोग उसे एक रिक्शे वाला बेटा कह रहे थे, ठीक है, थोड़ा बहुत लोगों ने उसको इग्नोर भी कर दिया क्योंकि ऐसा होता है society में। फिर उसके बाद क्या हुआ, जब उसने पढ़ाई लिखाई करी, वो बन गया बच्चा आईएएस। आप सोचिए अब उस बच्चे को और उसके पापा को कितना ज़्यादा प्राउड फील होगा और वो किस नज़र से उसको देखेंगे। ऑल्दो जो वो पहले कर रहे थे वो भी काम था उनका, लेकिन लोग उसी नज़र से देखते हैं कई बार लोगों को, तो ये अपने आप में एक थिंकिंग बदल जाएगी कि अरे ये तो आपका मतलब बच्चा इतना वो हो गया। तो एजुकेशन की वजह से ये पॉसिबल हो पाया ना, और जब एजुकेशन की वजह से ये पॉसिबल हो पाया तो इस प्रोसेस को हमने बोला social mobility and upward social mobility, ठीक है। कई बार सोशल मोबिलिटी डाउनवर्ड भी हो जाती है, बट जनरली लोग एम करते हैं for the upward social mobility. So education can contribute to reducing poverty. Obviously अगर उसको पहले कोई प्रॉब्लम थी, उनके घर में थोड़ा खाने का प्रॉब्लम था, बट अब वो मतलब उतने अच्छा वो बच्चा है जो अर्न करेगा, तो ऑब्वियसली उसके घर में ये सब प्रॉब्लम नहीं होगी। सो एजुकेशन कंट्रीब्यूट करता है पुअर्टी कम करने में, इनइक्वालिटीज़ को कम करने में, जो भेदभाव है लोगों के बीच में, जो you know एक डिफरेंस है उसको कम करने में, और वो अपॉर्चुनिटी देता है कि लोग सोशल मोबिलिटी कर सके अपवर्ड, मतलब मतलब अगर वो बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं तो वो काफ़ी ऊपर तक जा सके। सो ये सोशल इंक्लूजन को प्रमोट करता है, it promote social inclusion, जिसमें सबको हम साथ लेंगे। और कैसे कर सकते हैं, जो भी मार्जिनलाइज ग्रुप है, जिन्हें पास्ट में जिनके साथ अच्छा बिहेवियर नहीं हुआ, उन सबको हम लोग क्या करेंगे, हम उनको you know Education के थ्रू उनको स्किल्स देंगे ताकि वो society में पूरी तरह से पार्टिसिपेट कर सके। तो पहले उनके पास रिसोर्सेज नहीं थे, जितने भी अंग्रेज थे कुछ करने नहीं दिया उन्होंने, लेकिन अब क्या हुआ, मार्जिनलाइज ग्रुप ने क्या किया, equipping marginalise group such as girls, minorities and individual with disability, उन सबको वो नेसेसरी स्किल्स मिले and finally they are able to participate in the society. Education एक और का, एक और काम करता है कि वो सोशल वैल्यूज को प्रमोट करता है, ठीक है, tolerance and respect for diversity. एक पर्सन है जो बिल्कुल भी पढ़ा लिखा नहीं है, जैसे पता ही नहीं है कि सबके रिलीजन होते हैं, सबका अपने रिलीजन के लिए रिस्पेक्ट होती है, तो उसको किसी ने कुछ भी बोल दिया तो वो तो अपनी मतलब ऐसे आ जाएगा कि हाँ हाँ बस मैं ही हूँ। लेकिन एक पर्सन जो एजुकेटेड है उसको समझ में आएगा कि मैं यहाँ पे रहता हूँ इस देश में, और इस देश में बहुत सारे और लोग हैं, सबकी अपने रिलीजन है, सबकी अपनी कास्ट है, एंड सब साथ में बहुत आराम से रह सकते हैं। तो ये एक फ़र्क होता है कि जब आप एजुकेटेड होते हो ना, ये चीज़ें आपको समझ में आने लग जाती हैं, ठीक है। तो इस तरह से एजुकेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है सोशल डेवलपमेंट में लिए। Health and wellbeing, obviously education का बहुत ही ज़्यादा गहरा असर होता है हेल्थ पे और वेलबींग पे, क्योंकि इंडिविजुअल को ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा कि हेल्थ रिलेटेड इश्यूज क्या हैं। और एक पर्सन जो एजुकेटेड होगा, जो उस चीज़ को एक्चुअली फॉलो कर रहा होगा, एजुकेटेड बहुत लोग होते हैं, फॉलो बहुत कम करते हैं, तो वो एक हेल्दी बिहेवियर प्रमोट करेगा एंड वो ना क्या करेगा, इन्फॉर्म डिसीजंस लेगा। मतलब सपोज वो ऐसे ही रैंडमली नहीं चूज करेगा किसी भी चीज़ को, वो अगर कोई भी काम कर रहा है तो ऐसे करेगा कि उसकी हेल्थ अच्छी रहे, वेलबींग अच्छा रहे, मेंटल हेल्थ अच्छी रहे। एंड एजुकेशन ना कॉन्ट्रीब्यूट करती है to the prevention of diseases, मतलब कि लोगों को बीमारियां ना हो। अगर हम बात करें child and maternal mortality rate, मतलब जो बच्चे बचपन में मर जाते हैं, जो मदर्स होती हैं जब वो प्रेग्नेंट होती हैं वो मर जाती हैं, उसको कम करने की कोशिश, एंड ओवरऑल पब्लिक हेल्थ को इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश। सो एजुकेटेड इंडिविजुअल्स क्या करते हैं, they are more likely to adopt healthy lifestyle, access health care services and contribute to creating healthier communities. तो जितने भी एजुकेटेड इंडिविजुअल्स होते हैं ना, वो क्या करते हैं, हेल्दी लाइफस्टाइल अडॉप्ट करते हैं, उनको एक्सेस हेल्थ केयर सर्विसेज अच्छी मिलती हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली, सपोज एक पर्सन है जिसके पास पैसा नहीं है because वो एजुकेटेड नहीं था या किसी भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से, तो हो सकता है अगर वो बीमार हो तो अपनी फैमिली में किसी को ना दिखा पाए, लेकिन एक पर्सन जो एजुकेटेड है उसके पास कोई जॉब्स होगी या सिक्योरिटी होगी तो वो उसको पता होगा कि कहाँ पे जाके दिखाना है और क्या करना है। तो ये एक फ़र्क आ जाता है कि it will lead to the you know changes in the health. So एक पर्सन जो एजुकेटेड है उसका वेलबींग, अपना ध्यान वो ज़्यादा अच्छे से रख पाएगा ड्यू टू मेनी फैक्टर्स, ठीक है। Then comes gender equality. Education बहुत ज़रूरी है Gender इक्वालिटी अचीव करने के लिए एंड लड़कियों को एंड गर्ल्स को एम्पावर करने के लिए। नाउ यहाँ पे एक चीज़ है कि कई जगह पे मेन को भी एम्पावर करने की ज़रूरत होती है, ठीक है। So basically education gender equality के लिए क्यों ज़रूरी है, कई बार जो पास्ट में इतनी चीज़ें हुई हैं तो लड़का लड़की के बीच में भेदभाव होता है, ठीक है। इनफैक्ट इंडिया में it is On a such a broader scale कि यहाँ पे प्रॉपर लोग जब जिसे कहते हैं ना कि ये सेक्स की जांच करना कि वो मेल है कि फीमेल, वो बंद है, वो इलीगल है, मतलब हर जगह ये नहीं है बट यहाँ पर है, क्योंकि लोग क्या करते हैं जब उन्हें पता चलता है कि लड़की हैं तो वो उनको वहीं मार देते हैं। सो ये शो कर रहा है कि कहीं ना कहीं जेंडर इक्वालिटी मतलब अनइक्वालिटी तो है, ठीक है। लेकिन अब आप क्या कर सकते हो, जब आप एजुकेटेड होते हो ना तो आपको समझ में आता है कि ये जो चीज़ है ये गलत है, ये जेंडर स्टीरियोटाइप्स गलत है। मतलब कि मैं हमेशा सेम एग्जाम्पल देती हूँ, बट जेंडर स्टीरियोटाइप्स में आपने लड़कियों को बोल दिया कि तुम तो ये काम नहीं कर सकती, तुम लड़की हो। तुमने लड़कों को बोल दिया कि लड़के बेटा तुम तो बिल्कुल स्ट्रांग बन के रहोगे, तुम तो रो ही नहीं सकते, तुम तो घर में बैठ ही नहीं सकते। So these are the gender stereotypes. जब मेल को इमेजिन करते हैं तो इमेजिन करते हैं कि एक पर्सन जो कमा के ला रहा है और बहुत स्ट्रांग है, और फीमेल को इमेजिन करते हैं तो someone who is weak and जो घर संभाल रहे हैं। ऑल्दो ये चेंज हो चुका है आजकल, लेकिन स्टिल लोग इसको बिलीव करते हैं, ठीक है। तो जब लोग एजुकेटेड होते हैं तो वो ऐसे स्टीरियोटाइप्स को ब्रेक करते हैं, वो ऐसा कुछ करते हैं जो कि लोगों को शायद अच्छा ना लगे उस टाइम पे, बट वो स्टीरियोटाइप को ब्रेक करता है। साथ ही साथ इसमें इक्वल अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं दोनों को, मेल एंड फीमेल को, एंड जेंडर सेंसिटिव society, और ये दोनों तरफ से ज़रूरी है। लाइक like, अगर आप वुमेन की बात कर रहे हैं तो मेल को भी कई बार दोनों ज़रूरत होती है कि उनके साथ जो गलत हो रहा है वो ना हो। So education enables girl and women to develop skills. Education की वजह से गर्ल्स और वुमेन डेवलप करती हैं अपने स्किल्स, नॉलेज, कॉन्फिडेंस, जिससे उनका इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट अपने आप अच्छा हो जाता है, डिसीजन मेकिंग पावर उनकी अच्छी होती है, and social and political participation उनका काफ़ी बढ़ जाता है। और लड़कियों की एजुकेशन में पार्ट you know invest करके society एक लॉन्ग टर्म बेनिफिट रीप कर सकती है, क्योंकि ये कहते हैं ना कि अगर एक माँ पढ़ी लिखी होगी तो पूरी फैमिली पढ़ी लिखी होगी, वो अपने बच्चों को भी पढ़ाएगी। एंड साथ ही साथ आप अगर लड़की को पढ़ा रहे हो, लड़के को पढ़ा ही रहे हो, लड़की को भी पढ़ा रहे हो, तो पोवर्टी कम करोगे आप, वो अपने पैरों पे खड़े होंगे और घर पे भी you know कहते हैं ना कि आपको वो इश्यूज नहीं होंगे जो आपको हो रहे हैं, हेल्थ आउटकम्स अच्छे होंगे एंड जेंडर इक्वालिटी होगी। सेम वे में आप ये भी कह सकते हो कि अगर एजुकेटेड होंगे तो स्टीरियोटाइप्स ब्रेक कर पाएंगे। जैसे मेल्स के ऊपर ये प्रेशर होता है कि नहीं आपको तो कमा के लाना है, वो चीज़ कई बार बहुत ज़्यादा प्रेशराइज कर देती है मेल्स को, तो वो चीज़ का भी ध्यान रखना है कि दोनों तरफ से इक्वालिटी हो। जेंडर इक्वालिटी मतलब दोनों को प्रॉपर, जिसे कहना चाहिए, आपको एक तराजू में तोलना है, ठीक है। Then comes environmental sustainability. Education plays a crucial role in promoting environmental sustainability. ये बहुत ज़रूरी है, ये एक ऐसा एस्पेक्ट है सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, बट इसको बहुत ज़्यादा इग्नोर किया जाता है, क्योंकि जब कोई पर्सन एजुकेटेड होता है तो उसको पता है कि भाई रिसोर्सेज क्या हैं, लिमिटेड हैं। सस्टेनेबिलिटी मतलब किसी भी रिसोर्सेज को ऐसे यूज़ करना कि फ्यूचर में आने वाली जनरेशन के लिए वो बचे। क्लाइमेट चेंज को समझना, कोई पर्सन नॉर्मली जो पढ़ा लिखा नहीं है वो ये चीज़ें नहीं समझेगा, और प्रॉब्लम क्या है ना, इस सब की वजह से हमेशा इन्वायरमेंट का हार्म होता रहेगा।
सो, जब आप पढ़े लिखे होते हो तो आप इस चीज़ को लेके अवेयरनेस फैला सकते हो। जैसे कि एक पर्सन है जो पढ़ा लिखा होगा, कायदे से उसे कचरा इधर उधर नहीं फैलाना चाहिए, चलती गाड़ी से कचरा नहीं फेंकना चाहिए और पोल्यूशन का भी जितना हो सकता है ध्यान रखना चाहिए। जिसको नहीं पता उसका हम समझ सकते हैं कि उसको अभी नहीं पता है, लेकिन जिनको पता है उनको स्पेशली ये करना चाहिए। और ऐसा लोग करते भी हैं, बहुत अवेयर हैं आजकल लोग एनवायरनमेंट को लेके। सो ये एक अवेयरनेस रेज करता है इन्वायरमेंटल इश्यूज को लेके, एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती है एंड इंडिविजुअल को इक्विप करता है नॉलेज और स्किल्स के साथ जो उन्हें सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस अडॉप्ट करने के लिए चाहिए। एजुकेशन एम्पावर करता है इंडिविजुअल को, मतलब उन्हें इस काबिल बनाता है कि वो डिसीजंस ले सकें रिसोर्स मैनेजमेंट को लेके कि हमें रिसोर्स को कैसे मैनेज करना है, कंजर्वेशन को लेके, क्लाइमेट एक्शन को लेके। और ये कंट्रीब्यूट करता है कैसे एक ऐसा फ्यूचर क्रिएट करके। अगर आप आज ये सब चीज़ें करोगे, अगर आप आज you know aware हो, तो आप एक ऐसा फ्यूचर क्रिएट करोगे जो आपका बेटर होगा आपकी फ्यूचर वाली जनरेशन के लिए। यानी उनके पास ये नहीं होना चाहिए ना कि हमारे जो पूर्वज थे वो हमारे रिसोर्सेज छोड़ के गए हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा पोल्यूशन पहले कुछ भी नहीं था, लेकिन अब जो इस लेवल पे हो रहा है तो आगे वाली जनरेशन के लिए तो बहुत ही दिक्कत हो जाएगी। तो वो चीज़ भी अगर एजुकेशन हम लेते हैं तो हमें आजकल आपको पता ही होगा छोटी क्लासेस से इन्वायरमेंट को लेकर पढ़ाना शुरू कर देते हैं। So these things are very important और ये हमें अवेयर कराती हैं प्रॉब्लम्स के साथ। Then comes peace and security. Education को लिंक किया गया है peace building and conflict resolution के साथ। मतलब कि एक पर्सन जो एजुकेटेड है हम उससे एक्सपेक्ट करते हैं कि कहीं ना कहीं एक जो society जो जिसमें एजुकेटेड लोग रह रहे हैं वो समझेंगे चीज़ों को, वो टॉलरेस, टॉलरेट करेंगे। और दूसरी चीज़ वो दूसरे लोगों की डाइवर्सिटी, मतलब सपोज if I am, मतलब मैं एक रिलीजन से हूँ, सामने वाला एक रिलीजन से, तो हम ये उम्मीद करते हैं कि society में सब मिलके रह सकते हैं एंड उनके, उनके मन में दूसरे लोगों के लिए रिस्पेक्ट होगी, उनके मन में डाइवर्सिटी को लेके रिस्पेक्ट होगी, ठीक है, जिससे कॉन्फ्लिक्ट्स नहीं होंगे एंड एक पीसफुल society बिल्ड होगी। Education can help transform societies affected by conflict by providing opportunities for reconciliation, social cohesion and dialogues. तो अगर कोई प्रॉब्लम है सपोज, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, we can talk it out, like हम समझ सकते हैं कि सामने वाले की क्या सिचुएशन रही होगी, कोशिश कर सकते हैं। इफ यू आर एजुकेटेड ये एक्सपेक्ट होता है, और ऐसा कहा भी जाता है कि अगर एक एजुकेटेड society है तो they can live in a you know world जहाँ पे लड़ाई की जगह उनके दिमाग में ये चीज़ें हैं कि नहीं हमें चीज़ों को ठीक करना है। एंड ऑब्वियसली एजुकेशन से आपके अंदर critical thinking skills, communication abilities, conflict resolution strategies आती हैं जो पीसफुल को एग्जिस्टेंस के लिए ज़रूरी हैं, यानी वो बहुत ज़रूरी हैं अगर आप चाहते हो पीसफुली रहना, right. So this is your peace and security. Now अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, playlist को आप ज़रूर चेक कीजिएगा, playlist में बहुत सारी वीडियोज़ मिलेंगी, बहुत अच्छे से अरेंज है B.Ed M.Ed की playlist, आपको ढूंढने में ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। एंड साथ के साथ अगर कोई चीज़ नहीं समझ आई तो प्लीज़ कमेंट करिए, बताइए मुझे, एंड, uh, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर ये अच्छी लगी है या आपको इससे कोई भी बेनिफिट हुआ है। Thank you so much, have a nice day, I will see you next time in the next video.